प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी की अरुनाचल प्रदेश की यात्रा से चीन चिढ गया है और कड़ी प्रतिक्रिया दी थी अब भारत सरकार ने उसके टिपनी को सीरे से खारिज किया है प्रधान मंत्री की अरुनाचल प्रदेश यात्रा को चीन सुईकार नहीं करता है बयान में कहा कि हम प्रधान मंतुरी की अरुनाचल प्रदेश यात्रा के संबंध में चीनी पक्ष द्वारा की गई टिपणियों को खारिज करते हैं। अरुनाचल प्रदेश राज्य हमीशा भारत का अभिन और अविभाज्य हिस्सा रहा है और हमेशा रहेगा। लंबे समय से चीन अरुनाचल प्रदेश पर अपना दावा करता है और इस इलाकी को दक्षनी तिबद कहता है। साथ ही भारत भी अरुनाचल प्रदेश पर दावा करता है कि बिते कुछ सालों में यहां कई इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स लॉंच किये गए हैं। जिसमें सेला सुरंग भी शामल है। खिलाफ बयान बाजी की है। चीन की टिपणियों को खारिस कर दिया है। विदेश मंत्रवाले ने पुस्टी की है कि अरुनाचल प्रदेश भारत का अभन और अविभाज्य हिस्सा है। और हमेशा ही रहेगा। चीनी सरकार ने कभी भी अरुनाचल प्रदेश को भारती राज्य के रूप में मानेता नहीं दी थी। कि मैंने पहले भी कहा है कि अरुनाचल प्रदेश को वो अपना देश मानता है यानि कि उसे जंग नान नाम देता है और तिबत शेत्र मानता है। हलांकि भारत ने कई मौके पर चीनी पक्ष को भारत के राज्य के प्रती लगातार रुख से अवगत करवाया है। इस तरह की तमाम खबरों से रूबरू होने के लिए पंजवाबकेस.com को लाइक, शेर, सब्सक्राइब करना न भूले। धन्यवाद।